दोस्तों, आखिरकार अब जाके टीवीएस ने नेक्स्ट जनरेशन Jupiter 110 को लॉन्च कर दिया है। एक दशक से ज्यादा समय तक इस Jupiter को इसे ज्यादातर बिना बदले रखा गया था। अब इस नए मॉडल में आपको कई सारे update देखने को मिलेंगे, जैसे डिजाइन में काफी ज्यादा चेंजेस कर दिया गया है, लाइट में चेंजेस कर दिया गया है और इंजन में भी कुछ चीजें update की गई हैं। तो सबसे पहले मैं आपको फ्रंट से बताना स्टार्ट करता हूँ। टायर साइज आप देख सकते हैं, ये आपको पिछले वाले Jupiter के जितना ही मिलेगा, लगभग 90 90 12 टायर साइज मिलेगा और ये आपको एलॉय व्हील्स के साथ मिलेगा। इसके बाद इसके बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो ये मडगार्ड आपको स्टील मेटल में मिलेगा और ये वाला पैनल आपको फाइबर में मिलेगा। यहाँ पे आपको Drl light दिया हुआ है जो काफी बढ़िया लुक दे रही है और इसी में आपको इंडिकेटर लाइट भी देखने को मिल जाएंगे जो काफी बढ़िया लुक दे रही है। इसके अलावा इसका जो फ्रंट का लुक है वो काफी बढ़िया लग रहा है और इस बार इसमें एलईडी हेडलाइट दिया हुआ है और स्मार्ट एक्स कनेक्ट दिया हुआ है। एक्स कनेक्ट एक ऐसी तकनीक है जो आपको अपने फोन को अपने स्कूटर से कनेक्ट करने और नेविगेशन कॉल करने और अन्य कार्यों के लिए भी इसे यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं टीवीएस आई गो असिस्ट का फीचर दिया गया है, जिसका मतलब राइडर्स को आसान, स्मार्ट और स्ट्रेस फ्री बनाती है और ये माइलेज को 10% तक बढ़ा सकती है। और इसके इंजन की बात करें तो 113.3 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन है, जो कि ये पैंसठ सौ आरपीएम पर 8.2 पीएस की पावर और 5000 आरपीएम पर 9.8 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। इसमें एयर कूल्ड इंजन है। स्कूटर में स्मूथ एक्सेलरेशन के लिए सीवीटी गियर बॉक्स भी दिया हुआ है। और इसके बाद आपको हैंडल बार में स्विचेस वगैरह देख सकते हैं, हाई बीम, लो बीम और इंडिकेटर स्विच मिल जाएगा। और इंडिकेटर वाला स्विच दबा के रखेंगे तो हैजर्ड लाइट ऑन हो जाएगी, जो कि बेसिकली चारों इंडिकेटर ऑन हो जाएगा। हैजर्ड लाइट का उपयोग तब करना चाहिए जब आप ड्राइविंग कर रहे हैं और सामने किसी दुर्घटना के कारण आपको गाड़ी की स्पीड धीमी करनी पड़े, तो इस स्थिति में आप हैजर्ड लाइट का उपयोग कर सकते हैं। और इसके बाद एक और फीचर दिया है इंडिकेटर में। मान लीजिए चलती हुई गाड़ी में आपने इंडिकेटर जलाया, उसके बाद 10 से 15 सेकंड में इंडिकेटर ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। ये वाला फीचर काफी बढ़िया दिया है स्कूटर में। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑटो स्टार्ट ऑन ऑफ का बटन मिल जाएगा और जो लोअर वेरिएंट है उसमें आपको ये ऑटो स्टार्ट का बटन नहीं दिया जाएगा, सिर्फ इंजन ऑन ऑफ का बटन दिया जाएगा। और इसके बाद मैं आपको मीटर का फीचर दिखा देता हूँ कि इस बार मीटर में क्या-क्या फीचर दिया हुआ है। इस बार मीटर पूरी तरह से डिजिटल दिया हुआ है। तो देखते हैं यहाँ पे बहुत सारी चीजें दिखा रही हैं, एक बार ऑफ ऑन करके दिखा देता हूँ। इसमें आपको दोनों साइड इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा, check engine light, high beam indicator, helmet की वार्निंग, रियल टाइम माइलेज और इसके बाद इसमें ब्राइटनेस भी सेट कर सकते हैं। एक मिनट आपको सेट करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे ब्राइटनेस सेट हो रहा।
और इसके बाद मैं आता हूँ बूट स्पेस और फ्यूल टैंक के लिए। तो की से इस तरफ घुमाएंगे तो आपका बूट स्पेस अनलॉक हो जाएगा और इसके बाद यहाँ से पुश करके इस तरफ घुमाएंगे तो आपका फ्यूल टैंक जो है ओपन हो जाएगा। लेकिन फ्यूल टैंक इस बार छोटा दिया गया है, लगभग पांच लीटर का दिया जा रहा है। और बूट स्पेस की बात करूं तो 33 लीटर का बूट स्पेस मिल रहा है, जो काफी बड़ा है। इसमें हेलमेट के साथ साथ कपड़े भी रख सकते हैं। दोस्तों इस बार की Jupiter आपको कैसी लगी, इसके फीचर आपको कैसे लगे, या फिर जिन लोगों को लग रहा है कि इसमें किसी भी टाइप की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट करके जरूर बताएं।